मेरे प्यारे देश वाशियों, नमस्कार, साथियों, आज की मन की बात में, देश की उस महान सक्सियत मैं उनकी भी बात करूँगा, हम सभी हिंदुस्तान वाशियों के दिल में उनके प्रती बहुत सम्मान है, बहुत लगाव है, शायद ही हिंदुस्तान का कोई नागरी होग जो उनके प्रति आदर न रखता हो सम्मान न करता हो वो उम्र में हम सभी से बहुत बड़ी है और देश के अलग-अलग पड़ावों अलग-अलग दौर की वो साक्षी हैं हम उन्हें दीदी कहते हैं लता दीदी वो इस 28 सितंबर को 90 वर्सकी हो रही है विदेश यात्रा पर निकलने से पहले मुझे दीदी से फोन पर बात करने का सोभागे मिला था ये बात्चित वैसी ही थी जैसे बहुत दुलार मैं छोटा भाई अपनी बड़ी बहन से बात करता है मैं इस तरह के व्यक्तिकत समवात के बारे में कभी बताता नहीं लेकिन आज चाहता हूँ कि आप भी लता दीदी की भाते सुनें उस बात्चित को सुनें सुनिए कि कैसे आउ के इस पड़ाव में भी लता दीदी देश से जुड़ी तमाम बातों के लिए उत्सुख है तत्पर है और जीवन का संतोष भी भारत की प्रगति में है बदलते हुए भारत में है नई उचाईयों को छूर रहे भारत में है लता दीदी प्रणाम मैं नरेंदर मोधी बोल रहा हूँ मैंने फोन इसलिए किया क्योंकि इस बार आपके जन्मदीन पर मैं हवाई जहाज में ट्रावेलिंग कर रहा हूँ कि मैंने सोचा जाने से पहले ही आपको जन्मदीन की बहुत बहुत शुपकामना है अग्रिम बधाई दे दूँ आपका स्वात अच्छा रहे है आपका आश्रवाद हम सभी पर बना रहे बस यही प्रार्थना और आपको प्रणाम करने के लिए मैंने अमेरिका जाने से पहले ही आपको फोन कर दिया आपका फोन आएगा यह सुनके मैं बहुत यह हो गई थी आप जाके कब वापस आएगे मेरा आना होगा 28 लेट नाइट और 29 मॉर्निंग और तब आपका जनम दिन हो गया होगा जनम दिन तो क्या मनाएंगे और मस घर में सब लोग तो आपका आशिर्वाद मिले तो अरे आपके आशिर्वाद हम मागते हैं आप तो हम से बड़े हैं और सुनने वालों का अशिर्वाद है कि यही आपकी नमरता जो है यह हम नई पीडी के सब के लिए बहुत बड़ी सिक्षा है बहुत बड़ा हमारे लिए इंस्पिरेशन है कि आपने जीवन में इतना सब कुछ करने के बाद भी आपके मात-पिता के समस्कार और नमरता को हमेशा ही प्रात्विक्ता दी है और मुझे तो खुशी है कि जब आप गर्व से कहती हो कि आपकी मा गुजराती थी और मैं जब भी आपके पास आया आपने मुझे हमेशा कुछ गुजराती खिलाया आप क्या है आपको खुद पता नहीं है मैं जानती हूं कि आपके आने से भारत का चित्र वदल रहा है और वोही मुझे बहुत खुशी होती है बहुत अच्छा लगता है बज दिदी आपके आशिरवात बने रहे पूरे देश पर आपके आशिरवात बने रहे और हम जैसे लोग कुछ नुकुछ अच्छा करते रहे मुझे आपने हमेशा प्रेणा दी है आपकी चिठी भी मुझे मिलती रहती है और आपकी कुछ नुकुछ भेट सोगात भी मुझ होता है नहीं मैं आपको बहुत तकलीफ नहीं देना चाहती हूं चुके मैं देख रही हूं जानती हूं कि आप कितने बीजी होते हैं और आपको कितना काम होता है क्या क्या सोचना पड़ता है जब आप जाके अपनी माता जी को पाउचु के आए देखा तो मैंने भी किसी को भेजा था उनके पास और उनका अशिर्वाद लिया हाँ मेरी मा को याद था और वो मुझे बता रही थी और टेली फोन पर उन्हें ने मुझे अशिर्वाद दिया तो मुझे बहुत अच्छा लगा हमारी मा बहुत प्रसंद थी आपके प्यार के कारण और मैं आपका बहुत आभारी हूँ कि आप हमेशा मेरी चिंता करती हैं फिर एक बार मैं आपको जन्मदीन की बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ इस बार मुंबई आया तो मन करता था कि रूबरू आ जाओं लेकिन समय के इतनी विस्ततातिक मैं आनी पाया लेकिन मैं बहुत ही जल्द आउंगा और घर आ करके कुछ गुजराती चीजे आपके हाथ सो खाऊंगा जी जरूष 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 ये तो मेरा सवागी होगा प्रणाम दीदी बहुत सुबकामनाई आपको बहुत बहुत प्रणाम जी